Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, ठंड के साथ साथ ना बारिश भी हो रही है और इस तरह में ना पकौड़ों का तो अपना अलग ही मज़ा होता है। उसमें भी जोधपुर की mirchi vada पकौड़े हों तो अलग ही टेस्ट आएगा खाने में, और उसके साथ में चटनी का चाय कॉफ़ी हो तो दिन ही सुहाना हो जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए आज आपके साथ वही रेसिपी शेयर करती हूँ जिससे आप भी बनाकर इंजॉय करें इस तरह के सुहाने मौसम में। फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे मेरे न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वॉच किया करें जिससे कुछ भी मिस ना हो। और मेरी कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम बड़े साइज़ का मिर्च लिया है। फ्रेंड्स, इस ये तीखी नहीं होती है फ्रेंड्स, बहुत लाइट तीखी होती है। इसी से mirchi vada बनाया जाता है। इसे मैंने धोकर ऐसे बीज से कट कर लिया है। फ्रेंड्स, इन तक कट नहीं लगाना है, नहीं तो ये अलग हो जाएंगे पीसेस। और इसके अंदर के बीज आप हटा सकते हैं, ऑप्शनल है, या आप ऐसे ही स्टफिंग कर सकते हैं, ना हटाएं बीज को। चार मीडियम साइज़ के आलू जिसे बॉयल करके मैंने इसे हैंड से तोड़ कर ले लिया है। फ्रेंड्स, आप ग्रेट करके भी ले सकते हैं। एक कप जितना बेसन, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा इंच का अदरक थोड़ा इसे ग्रेट करके ले लिया है। थोड़ा सा पुदीना की पत्तियाँ इसे कट करके ले लिया है। फ्रेंड्स, आप ड्राई पुदीना भी आता है, पत्तियाँ आती हैं, उसको भी यूज कर सकते हैं, बट बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। चार हरी मिर्च इसे कट करके ले लिया है। दो चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच साबुत सौंफ, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा हींग, आमचूर पाउडर एक चम्मच जितना, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच अजवाइन, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच जितना काला नमक, थोड़ी सी चीनी। फ्रेंड्स, इससे हम डालेंगे ना तो हमारे मसालों का बैलेंस रहेगा और बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। यही सब सीक्रेट है Jodhpuri Mirchi vada के। अब मैंने गैस को ऑन करके एक पैन को रख लिया, गैस के फ्लेम को मीडियम रखा है। अब इसको गर्म होने देंगे। अब इसमें हम धनिया को डाल देंगे, जीरा को डाल देंगे, सौंफ को डाल देंगे और इनको रोस्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप ऐसे बनाएंगे ना प्यूरी को तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। देखिए, मैंने भून लिया, गैस को ऑफ कर दिया। बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे मैंने, नहीं मसाले जल जाएंगे। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ऐसे जिसमें अदरक कूटते हैं ना, इसमें ही हम इसको कूटेंगे। आप ग्राइंडिंग जार में भी कर सकते हैं, बट फाइन नहीं पीसना हमें, इसे कोर्स ही रखना है। देखिए, मैंने ऐसे कोर्स कूट कर ले लिया है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। गैस को ऑन करके कढ़ाई को रख लिया है फ्रेंड्स। मैंने गैस के फ्लेम को हाई रखा है। इसमें मैंने बड़े चम्मच से आधा चम्मच जितना ऑयल को डाल दिया। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं फ्रेंड्स। अब इसको गर्म होने देंगे। अब राई को डाल देंगे। ऑयल गर्म हो गया है। चटकने के बाद इसमें हींग को डाल देंगे।
अदरक को डाल देंगे। अब इसको भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। मिर्च को डाल देंगे। फ्रेंड्स मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग ही डालें जितना तीखा आप खाते हैं। अब हल्दी पाउडर को डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर को डाल देंगे। फ्रेंड्स तीखा आप अपने अकॉर्डिंग ही रखें। थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसमें आलू को डाल देंगे। फ्रेंड्स आप आलू को ग्रेट करके भी ले सकते हैं, बट मैंने हैंड से तोड़ कर ले लिया। बट अब इसे अच्छे से मिक्स करके भून लूँगी तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब इसमें नमक को डाल देंगे, थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। फ्रेंड्स काला नमक स्किप न करें, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा चीनी को डाल देंगे। फ्रेंड्स ये मैं सारे सीक्रेट और सारा तरीका आपको Jodhpuri Mirchi vada का बता रही हूँ। जैसे जोधपुर में बनाया जाता है वही तरीका मैं आपको बता रही हूँ। सेम ऐसे ही प्रोसीजर से बनाया जाता है Jodhpuri Mirchi vada. अब इसको अच्छे से मिक्स करके इसको भून लेंगे। अब गरम मसाले को डाल देंगे। जो मसाले मैंने भून कर कूट कर लिया था अब उसको डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। अब पुदीना की पत्तियों को डाल देंगे जो कट करके रखी थी, इसको भी मिक्स करके भून लेंगे जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए और इसका फ्लेवर भी आ जाए। अब गैस को ऑफ कर दिया। अब इसमें धनिया को डालकर इसको भी मिक्स कर देंगे और इसको ठंडा होने के बाद ही स्टफिंग करेंगे। अब इसमें फ्रेंड्स हम आमचूर पाउडर को डालेंगे। आप आमचूर पाउडर ना हो तो आप उसकी जगह नींबू का रस का भी यूज कर सकते हैं। देखिए अब मैं आमचूर पाउडर को डालकर मिक्स कर देंगे। नींबू का रस का भी यूज कर सकते हैं अगर आमचूर पाउडर अवेलेबल ना हो। मिक्स कर देंगे। फ्रेंड मिक्सचर ठंडा हो रहा है, इतने हम घोल को रेडी कर लेंगे। बेसन को डाल दिया एक बाउल में, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे जिससे इसका बहुत अच्छा कलर आएगा। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। फ्रेंड्स हम बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि हमारे स्टफिंग वाले मिक्सचर में पहले से ही मसाले हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बट थोड़ा सा डालेंगे जिससे ऊपर का बेटर हम फीका ना लगे। अभी थोड़ी सी अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। अजवाइन को स्किप ना करें फ्रेंड्स, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, किसी भी पकौड़े में यूज़ करें। बट जो है ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी बूस्ट करता है और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा होता है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गोल बना लेंगे। फ्रेंड्स हम गोल बहुत थिक रखेंगे क्योंकि दूसरे पकौड़ों की तरह बटर को पतला नहीं रखना। देखिए अभी इसमें हम थोड़ा सा बेसन और डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा सा पानी ज़्यादा है अभी, नहीं तो हम इसकी स्टफिंग करके तलेंगे ना पकौड़े तो ये सारा बेसन ऑयल में बाहर हो जाएगा पकौड़ों से और कोटिंग भी अच्छे से नहीं होगी। फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा बेसन डालकर घोल रेडी कर लेते हैं। अब मिर्ची के अंदर हम स्टफिंग करेंगे। ठंडा हो गया हमारा मिक्सचर। फ्रेंड्स बहुत अच्छे से दबा दबा कर पूरा अच्छे से स्टफिंग कर देंगे, जिससे mirchi vada खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है जब अच्छे से स्टफिंग होती है। देखिए मैंने खूब अच्छे से दबा दबा कर पूरा स्टफ किया है। देखिए फ्रेंड्स सच में ये खाने में बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। मैंने सात पीस टोटल रेडी कर लिए हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम इसको फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स मैंने गैस में कढ़ाई को रख लिया था, उसमें ऑयल को डाल दिया। गैस के फ्लेम को हाई रखा। मेरा ऑयल थोड़ा गर्म था, अब दो चम्मच इसमें हम गर्म ऑयल को डालेंगे। फ्रेंड्स ये ही सीक्रेट आप ज़रूर करिएगा, जब भी किसी भी पकौड़े को बनाएं आप थोड़ा सा गुनगुना ऑयल दो चम्मच इतना डाल लीजिए, बहुत क्रिस्पी पकौड़े बनेंगे आपके। अब इसको थोड़ा हम चार से पाँच मिनट और फेंटेंगे। देखिए मैंने चार से पाँच मिनट फेंटा, इसका कलर भी लाइट हो गया थोड़ा फ्रेंड। अब हम फ्रेंड्स हम गैस को बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे रख के ऑयल को थोड़ा सा गर्म करने के बाद गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे, क्योंकि बहुत हाई फ्लेम पे हम पकौड़ों को नहीं तलेंगे, नहीं ऊपर से कुक हो जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। देखिए ऐसे अब हम डिप करके, आपको फ्रेंड्स ऐसे नहीं बने तो आप इसको स्पून से भी कोट कर सकते हैं या हैंड से उठाकर इसके ऊपर बेसन कोट कर सकते हैं। देखिए मैंने डाल दिया, मीडियम ही गर्म है हमारा ऑयल। ऐसे ही एक एक करके सारे कोट करके हम फ्राई करने के लिए डाल देंगे कढ़ाई में। एक बार में जितने आएंगे कढ़ाई में। देखिए मैंने हैंड से भी कोट किया है, एक को मैंने डायरेक्ट ऐसे ही लपेट लिया। देखिए फ्राई हो गए हैं, अब इनको निकाल लेंगे। फ्रेंड्स मैंने सारे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई किए हैं। देखिए मैंने सर्व कर लिया है, लग रहे हैं ना फ्रेंड्स कितने डिलीशियस। और मैंने इसके साथ हरी धनिया की और पुदीने की चटनी और सॉस को मैंने सर्व किया है। आप इसके साथ चाय कॉफ़ी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर मेरी Jodhpuri Mirchi vada की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you so much all, thanks for watching my video, love you all friends.